नमस्कार किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में जानेंगे लौकी की खेती कैसे की जाती है। अगर आप परंपरागत तरीके से पुरानी तरीके को अपनाकर लौकी की खेती कर रहे हैं, जिसके कारण आप लौकी में अधिक मुनाफा नहीं ले पा रहे हैं और अधिक उत्पादन भी नहीं ले पा रहे हैं, तो इसके लिए आपको पुराने तरीका को छोड़कर नई विधि से करनी होगी लौकी की खेती, जिससे आपको मिलेगी बम्पर उत्पादन और मोटी कमाई होगी। तो किसान भाइयों, ये जो वीडियो है सभी वीडियो से हट के होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में कुछ यूनिक तरीका बताने वाला हूं लौकी की खेती की, जो आप अपनाएंगे तो पहले जो उत्पादन ले रहे थे उससे ज़्यादा उत्पादन हंड्रेड परसेंट है कि आप ले पाएंगे। बस किसान भाइयों, वीडियो को पूरा देखें, वीडियो को बीच में ना छोड़े, आधू अधूरी जानकारी को न रखें, क्योंकि इस वीडियो में जो भी तरीका बताई जाएगी बिल्कुल वैज्ञानिक तरीका है। पूरा प्रोसेस देखें और वीडियो के बीच में एवं वीडियो को अंत में बहुत बेहतरीन दो तरीके बताने वाला हूं, जिससे आप अपने लौकी में अगर उस तरीकों को अपनाते हैं तो बहुत ही ज्यादा उत्पादन ले पाएंगे। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं किसान भाइयों। तो लौकी की खेती किसान भाइयों भारत के किसी भी क्षेत्र में आप सफलतापूर्वक से कर सकते हैं। अगर कोई नए किसान भाई है जो अभी लौकी नहीं लगाए है अपने क्षेत्र में, तो भी लगाइए, इसकी खेती आप सफलतापूर्वक से कर सकते हैं। किसान भाइयों, बात करें लौकी की खेती कर रहे हैं तो इसके लिए यह जानना जरूरी है, इसकी उचित जो खेत है उचित जल निकासी वाली होनी चाहिए। जो पहली गलती किसान भाई करते हैं कि जो खेत की चुनाव करते हैं उस खेत में जल भराव की समस्या आ जाती है, जिसके कारण से बारिश होती है और बारिश के समय पर काफी गहरी मात्रा में पानी लग जाती है और पौधे सूखने लगते हैं, पौधे पीला होने लगता है और इसी कारण से उनका जो फल होता है, लौकी का जो फलियां होता है छोटे छोटे, वो मरने लगते हैं। तो ऐसी कई प्रकार की दिक्कतें आती रहती है किसान भाइयों, जिन दिक्कतों की सामना आपको करनी पड़ती है। तो ऐसी दिक्कतों से बचने के लिए आपको कुछ तरीका को अपनाना होगा, जिससे आप अच्छी उत्पादन ले पाएंगे और अच्छी इनकम कर पाएंगे। बात कर लेते हैं किसान भाइयों, आपको भूमि सही चुनाव करना है जिसमें जल भराव की समस्या न हो। इसके बाद अगर हम बात करें लौकी की खेती आप कर रहे हैं तो इसके लिए भूमि का जो पी एच मान है वो छह से सात होना चाहिए। इससे अधिक पी एच मान वाली नहीं भूमि चलेगी, छह से सात के बीच का पी एच मान होना चाहिए लौकी की खेती करने के लिए। बात कर लेते हैं जलवायु एवं तापमान की। तो किसी फसल के लिए जलवायु एवं तापमान बेहद जरूरी होती है किसान भाइयों। तो जलवायु और तापमान की बात करें तो लौकी की खेती के लिए आप गर्मी एवं वर्षा के समय में भी इसकी खेती कीजिए और वर्षा के समय में वही जून से जुलाई में आप इसकी खेती कर सकते हैं। और यह पाला के सहन करने में बिल्कुल तरीके से असमर्थ होती है। इसकी खेती को अलग अलग मौसम के अनुसार विभिन्न स्थानों पर किया जाता है, किंतु शुष्क और अर्ध शुष्क जैसे क्षेत्र में इसकी पैदावार अच्छी होती है। किसान भाइयों, लौकी की खेती में तीस डिग्री के आसपास का तापमान काफी अच्छा होता है। इसकी खेती आप फरवरी मार्च में भी कर सकते हैं। किसान भाइयों, बात कर लेते हैं तीस से पैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड इसकी पौधे के बढ़वार के लिए तापमान अच्छी होती है। लौकी की उन्नत किस्में की बात करें तो हाइब्रिड किस्में में आती है काशी बहार, पूसा हाइब्रिड थ्री और आरका गंगा इत्यादि। लौकी की कई किस्में हैं जो आप मार्केट से ले सकते हैं, बहुत सारा, जैसे सिंजेंटा, सेमिनस, इन कंपनियों का जो लौकी है ये भी काफ़ी बेहतरीन होता है। पौधे को कैसे तैयार करें, लौकी की खेती कर रहे हैं तो लौकी की जल्दी और अधिक पैदावार के लिए आपको इसके पौधे की नर्सरी तैयार करना होगा। इसके लिए आपको पहले नर्सरी तैयार करके ही खेत में लगाए, डायरेक्ट बीज का रोपाई ना करें खेत में। यही होती है आपके उत्पादन की मेन कारण कमी लेने की। अगर नर्सरी तैयार करते हैं तो बहुत फायदेमंद होती है किसान भाइयों। अब बात करते हैं लौकी की बुआई का समय। लौकी की फसल साल में तीन बार उगाई जाती है, जायद, खरीफ, रबी, इन तीनों सीजन में इसकी खेती कर सकते हैं। लौकी की फसल के लिए जायद की बुआई वही मध्य जनवरी में कर सकते हैं, खरीफ की बुआई मध्य जून से प्रथम जुलाई तक कर सकते हैं और रज जो रबी सीजन होती है इसकी बुआई सितंबर से अक्टूबर के प्रथम सप्ताह तक आप कर सकते हैं किसान भाइयों। तो सही समय का अगर चुनाव करते हैं और सही समय पे लौकी लगाते हैं तो कोई कारण नहीं होगा कि आपके लौकी की पौधे के विकास नहीं होगा और अच्छी उत्पादन आप नहीं ले पाएंगे। हाँ, वही समय की थोड़ा अंतराल होगी तो थोड़ा लौकी में दिक्कत आ सकती है, लेकिन सही समय पर लगाने से कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। और लौकी में अधिक सिंचाई की आवश्यकता भी नहीं होती है और गर्मी के समय में सिंचाई इसे कर देनी चाहिए चार से पांच दिनों का अंतराल पर, और बरसात में तो कम सिंचाई की आवश्यकता होती है। तो इस तरीके से कर सकते हैं लौकी की खेती। और ये रही लौकी की खेती की शॉर्ट वीडियो, इससे भी डिटेल वीडियो आएगी अगले वीडियो में, लेकिन उस वीडियो को देखने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपको खेती बाड़ी से जुड़ी हुई सबसे यूनिक जानकारियां दी जाती है। तो इसके लिए सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करें जरूर। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।